ओके, सो भाई साहब लेकर आ चुका हूं आपके लिए top 5 brand new tips and tricks PUBG mobile की। वैसे ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपकी हर एक गेम में वर्क करेगी। तो बात करते हैं पहले ट्रिक की। अब पहली ट्रिक में आपको करना क्या है कि आपके पास जब भी कोई गन में हाथ लग जाए तो आपको गन लेके सीधा यहाँ पर चढ़ना है और चढ़ने के बाद आपको सीधा इस रेलिंग्स के ऊपर आपको यहाँ पर आपको एक जंप लगाना है। जैसे ही आप इसके ऊपर जंप लगाओगे आपको दो बार जंप करनी है और जैसे ही दो बार जंप करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का बहुत ही अच्छा व्यू और एंगल दोनों ही मिलेगा। और दोस्तों कई बार क्या होता है ना कि कंटेनर के ऊपर बंदे उनको हाई का एडवांटेज रहता है तो वो आपको हाई का एडवांटेज रहता है, आपको पेल जाते हैं। तो इस ट्रिक की मदद से आप इस कंटेनर के ऊपर से ही नहीं बल्कि अगर दूर से भी अगर कोई बंदा भाग रहा होगा ना तो आप उसे भी बहुत आराम से भाई पेल पाओगे। और भाई साहब अगर आपने small character glitch की वीडियो अगर अब तक नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, तो जाके ज़रूर देखना। तो चलिए अब बात करते हैं हमारी नेक्स्ट ट्रिक की। अगली जो हमारी ट्रिक वर्क कर रही है वो कर रही है हमारे सुपर मार्केट में। अब कई बार क्या होता है बंदे ऊपर कैंप करके बैठे होते हैं या फिर होल्ड करके बैठे होते हैं। जैसे ही आप ऊपर उन्हें फिनिश करने के लिए जाते हो तो वो कवर से निकलकर आपको सीधा का सीधा पेल देते हैं। तो इसकी अब यहाँ से आप सीधा डायरेक्ट अंदर कैसे आ सकते, आपको बस इस ट्रक के पास जाना है और इसके यहाँ से आपको इसके ऊपर चढ़ना है। जैसे ही आप इसके ऊपर चढ़ोगे ना तो साइड में आपको ये कुछ रेलिंग सी दिख रही होगी, आपको बस यहाँ से सीधा ही इस पर जंप करना है। और जंप करने के बाद आपका एनिमी सोच रहा होगा कि जो मेरा एनिमी है वो नीचे से आएगा, बट भाई वो बिल्कुल अनजान होगा और आप यहाँ से उसको बहुत ही आराम से पेल सकते हो डायरेक्ट। अगर यहाँ पे पूरी की पूरी स्क्वाड भी बैठी हो ना तो अब आप बहुत ही आराम से यहाँ से पूरी की पूरी स्क्वाड को भी फिनिश कर सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं हमारी नेक्स्ट ट्रिक की। भाई साहब अब ट्रिक नंबर 3 है ना, ये यार काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप पोचिंकी में आते हो तो पोचिंकी में अब कई बार क्या होता है आपको कोई अच्छी लूट वगैरह नहीं मिलती, तो लूट नहीं मिलने के कारण अब आपको कोई अच्छा सा कवर चाहिए होता है। तो आपको बस करना क्या है, आपको बस यहाँ पर आना है और यहाँ पर आके आपको यहाँ से जंप लगा के सीधा सीधा यहाँ से आप लेज ग्रैब कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना अच्छा हमें जो है वो चारों तरफ से कवर मिलता है। और यहाँ पर अगर आप होल्ड करते हो ना, अगर लास्ट का सर्कल यहाँ पे बनता है तो भाई आप बड़ी ही आराम से चिकन डिनर भी निकाल सकते हो, क्योंकि आपको यहाँ से हाई का एडवांटेज भी मिल जाता है और आपका जो एनिमी है वो कभी भी नहीं सोचेगा कि कोई बंदा इसके ऊपर भी चढ़ा हुआ हो सकता है। दोस्तों अगर ये ट्रिक अच्छी लगी हो ना तो इस वीडियो को ना एक लाइक ज़रूर कर देना। अब अगली ट्रिक में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसके ऊपर आप सीधा कैसे जा सकते हो। अब इस ट्रिक को करने के लिए आपको सबसे पहले करना क्या है, ये जो यहाँ पर दीवार सी बनी है वॉल, आपको सीधा इसके ऊपर चढ़ना है। फिर आपको अपनी जॉयस्टिक थोड़ी सी पीछे करके यहाँ से आप सीधा लेज ग्रैब करोगे तो आराम से आप यहाँ से बंदों को नॉक एंड फिनिश कर सकते हो। और अगर सामने वाले घर पे अगर कोई बंदा होल्ड करके बैठा हो आप उसे भी आराम से पेल सकते हो।
और हमारी जो लास्ट ट्रिक है ना, अब इसमें क्या होता है, बंदे जो होते हैं वो ऊपर होल्ड करके बैठे होते हैं, जैसे ही आप ऊपर जाते हो तो वो आपको ऊपर आते ही मार देते हैं। तो आपको इस सिचुएशन में अब करना क्या है, आपको सीधा सीधा यहाँ से पीछे आना है और पीछे आप आके आपको ये जो डाइनिंग टेबल दिख रहा है आपको सबसे पहले इसके ऊपर चढ़ना है। चढ़ने के बाद आपको यहाँ से सीधा सीधा लेज ग्रैब करनी है और आपको ये जो सामने हाउस दिख रहा है ना, आपको सीधा इसके ऊपर जंप कर लेना है। तो जंप करने के बाद ना आप जैसे ही इसके ऊपर आओगे तो आप देख सकते हो यहाँ से भी आपको कितना अच्छा एंगल मिल रहा है अपने एनिमी को पेलने का, ठीक है। और अगर आप चाहो तो यहाँ से सीधा सीधा आप इसके अंदर भी घुस के आप डायरेक्ट अपने एनिमी को सरप्राइज अटैक भी कर सकते हो। दोस्तों ऐसी ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना, और ये भी वीडियोस हैं जो आपको देखनी चाहिए।